हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल बिहार रॉक्स पे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सरायगढ़ रेल लाइन पर बन से आगे बने कोसी महासेतु के बारे में, और हम जानेंगे कि सरायगढ़ से रेलों का परिचालन कब शुरू हो जाएगा सहरसा के लिए और कब निर्मली तक ये जुड़ जाएगा। तो दोस्तों, हम सारी बातें डिटेल्स के साथ करेंगे। इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, मेरा आपसे आग्रह कि यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें और अपना बहुमूल्य फीडबैक कमेंट सेक्शन में बताएं, जिससे हम अपने आने वाले वीडियो को इम्प्रूव कर सकें। और दोस्तों, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको तो पता ही होगा, सुपौल से सहरसा तक रेल लाइन पे ट्रेनों का परिचालन शुरू हो चुका है और सुपौल से आगे सरायगढ़ तक भी मालगाड़ी पहुंच चुकी है और वहां पे भी बहुत जल्द ट्रेनों का परिचालन शुरू होगा। दोस्तों, अब जो है कोसी महासेतु, इस पर आज तक कोई इसके बन बन जाने के पाँच साल पूरे हो चुके हैं, लेकिन आज तक कोई मालगाड़ी नहीं चलाई गई या कोई ट्रेन नहीं चलाई गई। दोस्तों, कल यानी कि ग्यारह जनवरी को east central railway Hajipur division के कुछ अधिकारियों ने रेल की ट्रॉली द्वारा कोसी महासेतु पर बने पुल पे यात्रा की। इसका मतलब ये हुआ, यदि वह ट्रॉली से कोसी महासेतु पर बने पुल का पुल पे यात्रा कर पाए तो इसका मतलब हुआ कि वो पुल पूरी तरीके से तैयार है और जो वो पुल है वह सरायगढ़ रेलवे स्टेशन से जुड़ चुका है, वह बड़ी लाइन से जुड़ चुका है। इसका मतलब एक बात तो साफ हो गई कि अब जो है बहुत जल्द ट्रेनों का परिचालन शुरू होगा। मैं दोस्तों आपको ईस्ट सेंट्रल रेलवे कुछ ट्वीट्स दिखाने जा रहा हूं, जिसमें उन्होंने बताया है, जिसमें उन्होंने कोसी महासेतु पर यात्रा के बारे में बताया। उन्होंने एक वीडियो भी पोस्ट किया है जिसमें उन्होंने यात्रा की है और उन्होंने बताया कि कब निर्मली से सरायगढ़ जुड़ेगा। दोस्तों, पूरी वीडियो देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे वो ट्वीट लगा हुआ है। दोस्तों, यहाँ पे जो लिखा गया है, नए कोसी पुल को सरायगढ़ की की ओर रेलवे ट्रैक से जोड़ दिया गया है और दस एक दो हज़ार बीस यानी दस तारीख को इसका निरीक्षण किया मुख्य प्रशासनिक अधिकारी निर्माण और उत्तर श्री ब्रजेश कुमार द्वारा। दोस्तों, उन्होंने ट्रॉली से क्या इसका उन्होंने पूरा वीडियो पोस्ट किया है तिरपन सेकंड का, जिसे आप ट्विटर पे जाके देख सकते हैं और उनका ट्विटर हैशटैग भी आपको दिख रहा होगा, उससे आप सर्च करके देख सकते हैं। अब मैं आपको दूसरा ट्वीट दिखाता हूँ जिसमें उन्होंने और जानकारी बताई हुई है। दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं दूसरे ट्वीट में उन्होंने कोसी महासेतु पर बने पुल के बारे में जानकारी दी हुई है। इसकी जो लंबाई है कोसी महासेतु के पुल की वह है वन पॉइंट एट एट किलोमीटर, यानी कि आप मान सकते हैं दो किलोमीटर। और दोस्तों, इसमें forty five point seven metre लंबाई के ओपन वेव गर्डर वाले थर्टी फोर्टी नाइन स्पैम है। और दोस्तों इस, इसमें अपना लोडिंग मालगाड़ी के अनुरूप तय किया गया है। दोस्तों, जो पुराना कोसी का पुल था वो उन्नीस सौ चौंतीस में क्षतिग्रस्त हो गया था, जो कि आपको पता ही होगा भूकंप में। अब मैं आपको तीसरा ट्वीट दिखाता हूँ जिसमें उन्होंने और अधिक जानकारी बताई गई है, बताई है निर्मली और सरायगढ़ रेल लाइन के बारे में।
दोस्तों, तीसरा ट्वीट जो east central railway Hajipur division द्वारा आया, उसमें उन्होंने बताया है कि सकरी, Jhanjharpur, निर्मली, सरायगढ़, सहरसा अमान परिवर्तन परियोजना के अंतर्गत नए कोसी पुल को अब रेल ट्रैक से अब सरायगढ़ होते हुए सहरसा से जुड़ा हो गया है। यानी कि अब अब जो है सरायगढ़ से सहरसा वाया रेल पुल हो चुका है। और दोस्तों, इस सहरसा सुपौल रेलखंड का परिचालन पहले ही जारी है जो उन्होंने बताया है। तो दोस्तों, आपने इस वीडियो में जाना कि सराय कोसी महासेतु पर पुल का जुड़ाव कैसे हो गया। मैंने आपको इस सेंट्रल रेलवे द्वारा दी गई सारी जानकारी बताई। उम्मीद है कि वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना बहुमूल्य फीडबैक कमेंट सेक्शन में बताएं। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।